तो हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ पत्ता गोभी का सुपर टेस्टी नाश्ता। तो प्रिपरेशन करते हैं। यहाँ पे मैंने एक बोल ले लिया है, उसमें सूजी ऐड किए एक कप और सबसे पहले नमक ऐड करेंगे यहाँ पे आधी चम्मच। तो बच्चों को पत्ता गोभी बिल्कुल पसंद नहीं है तो इसका पतला घोल बना लेंगे और इसको ढककर रखेंगे रेस्ट के लिए 15 मिनट के लिए। तो यहाँ पे स्टफिंग तैयार करते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन चढ़ा दिया, उसमें ऐड किए हैं राई, तेल गर्म होने के बाद। और इसके बाद में ऐड किए पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को आप गर्म पानी से ज़रूर धो लीजिए, इसको लगातार चलाते रहना है और खुले में ही पकाना है। आधी चम्मच नमक ऐड किया है यहाँ पे। और इसी के साथ मैं थोड़े से अजवाइन क्रश करके डाल रही हूँ। बहुत टेस्टी सा स्वाद आता है और टेस्टी फ्लेवर भी आता है, आप ज़रूर ट्राई करिएगा कभी भी। और अदरक डाल रही हूँ ग्रेट करी हुई एक इंच। और इसी के साथ ग्रीन चिल्ली डाल रही हूँ एक गोल गोल कटी हुई। और शिमला मिर्च ऐड कर रही हूँ बिल्कुल बारीक बारीक कटी हुई। और मैं यहाँ पे स्प्रिंग ऑनियन ऐड कर रही हूँ और गोल गोल कटे हुए स्प्रिंग ऑनियन ऐड किए हैं। हल्दी ऐड करने जा रही हूँ चौथाई चम्मच। और रेड चिली आधी चम्मच ऐड करने जा रही हूँ। तो और इसमें सफ़ेद मिर्च डालने जा रही हूँ जिसे वाइट पेपर बोलते हैं। थोड़ा सा तीखा बना रही हूँ मैं इसलिए। और यहाँ पे खट्टा सा स्वाद देने के लिए थोड़ा सा अमचूर पाउडर ऐड कर रही हूँ आधी चम्मच। तो इसको हरे धनिया के साथ कर रही हूँ गार्निश। तो मिला लिया है और यहाँ पे घोल भी हमारा बनकर तैयार है। कुछ इस तरह से रहना चाहिए ये। पैन चढ़ा दिया है इसको। तो यहाँ पे ऑयल ग्रीस किया है और इसको एक चमचे से एक तरफ स्प्रेड कर देंगे। देखिए कुछ इस तरह से बना है ये। और ऊपर से हमने जो स्टफिंग बनाई थी पत्ता गोभी की, वो इस पर ऐड कर देंगे। और ऊपर से सूजी की पतली पतली लेयर बनानी, इसका ख़ास तौर पे आप ध्यान रखें, मोटी लेयर कभी भी ना बनाएं। और चारों तरफ ऑयल भी ग्रीस कर देंगे ताकि ये नीचे से अच्छे तरह से सिक जाएगा। और इसको ढककर पका के रखेंगे करीबन वन मिनट के लिए, बिल्कुल लो फ्लेम पर। तो यहाँ पे देखिए हम इसको एक बार पलट लेंगे। तो देखिए कितना बिल्कुल पलटने की ज़रूरत ही नहीं है इसको, बहुत ही सरक रहा है ये, मतलब खिसक रहा है एक जगह से दूसरी जगह। और इसको दबा दबा के अच्छे तरह से सेक लेंगे। तो ऑयल ग्रीस करेंगे यहाँ पे और दूसरी तरफ से भी पलट लेंगे। और बिल्कुल कम फ्लेम पर ही सेकेंगे, नहीं तो ये जल जाएगा, काला हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसको सेक लिया। तो देखिए कितना गोल्डन सा कलर आया ना, तो बनकर तैयार है यहाँ पे पत्ता गोभी का नाश्ता। तो देखिए अब हम इसकी करेंगे प्रिपरेशन।
गार्निशिंग की। तो यहाँ पे मैंने नाइफ़ के सहारे से इसको दो टुकड़ों में काट लिया है। तो देखिए यहाँ पे बनकर है हमारा सुपर टेस्टी सुपर डिलीशियस नाश्ता। तो वीडियो अच्छा लगे हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। तो आज ही ज़रूर ट्राई करिए सुपर टेस्टी सुपर डिलीशियस pattagobhi ka nasta। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो रेसिपी।